So hello guys and आप सबका स्वागत है S P I L official पर। सो, आज जिस प्रोडक्ट का हम रिव्यू करने वाले हैं उस प्रोडक्ट का नाम है Remote Shutter. सो, चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो, ये है आपका प्रोडक्ट Remote Shutter एंड ये प्रोडक्ट आपकी मदद करता है आपके फ़ोन में फ़ोटो क्लिक करने के लिए। अगर आप कहीं पे ट्रैवल कर रहे हैं और आपको किसी भी मूवमेंट को रिकॉर्ड करना है या उसकी फ़ोटो क्लिक करनी है एंड कोई भी दूसरा बंदा वहाँ पे अवेलेबल नहीं है जिससे आप फ़ोटो क्लिक करवा सकते हैं, तो आप अपने फ़ोन को एक एंगल पे सेट करके अपने फ़ोन का Bluetooth ऑन करके इस Remote के थ्रू आप फ़ोटो या फिर वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। ये प्रोडक्ट होता है तीन डिवाइस के साथ कंपैटिबल, जो कि है कैमरा, iOS और Android. आप देख सकते हैं Android का बटन दे रखा है अलग से और कैमरा और iOS का बटन दे रखा है अलग। और अब आप देख सकते हैं यहाँ पे दे रखी है एक बटन सेल जो कि इसके बैक साइड में होगी कनेक्ट, और जैसे ही आप इस बटन सेल को करेंगे इसमें कनेक्ट, वैसे ही यहाँ पे आपको देख सकते हैं यहाँ पे एक स्विच है, इसको ऑन करते ही यहाँ पे ब्लिंक होने लग जाएगी एक ब्लू लाइट, जिसका मतलब है कि आपका Remote जो है अब एक्टिव स्टेट में आ चुका है और अब आप इसको अपने फ़ोन के Bluetooth या फिर अपने कैमरे के Bluetooth से कर सकते हैं कनेक्ट। सो, अगर आपको करना है इसको अपने Android के Bluetooth से कनेक्ट, आप देख सकते हैं अभी जो है लाइट ब्लिंक हो रही है। जब ये Bluetooth से कनेक्ट हो जाएगा तो जो लाइट है वो ब्लिंक होना भी बंद हो जाएगी। अभी देखिए हम कर रहे हैं एक फ़ोन के Bluetooth से इस Remote को कनेक्ट एंड आप देख सकते हैं जो फ़ोन के Bluetooth में है ये Remote हो चुका है कनेक्ट एंड जो ब्लिंकिंग लाइट है वो बंद हो चुकी है। आप देख सकते हैं यहाँ से ऑन कंडीशन में है अभी भी आपका Remote एंड जो लाइट है वो हो चुकी है बंद। सो, अब कर लेते हैं इस प्रोडक्ट की फ्रीक्वेंसी रेंज की बात, जो कि है 10 से 15 मीटर। सो, अगर 10 से 15 मीटर की डिस्टेंस से आप अपने फ़ोन से कोई भी फ़ोटो क्लिक करना चाहते हैं तो आप इजीली कर सकते हैं इस Remote की मदद से। सो, अगर अब आपको करना है ये प्रोडक्ट परचेज तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने एक लिंक डाली है जिसको क्लिक करने के बाद आप इस प्रोडक्ट को कर सकते हैं purchase. So thank you for watching the video, like the video and subscribe the channel for the next video. Thank you.